आज की खास ख़वर में आपका स्वागत है मैं हूँ संजीव गंभीर आप हुंगो किसी एप पर देख रहे हूं तो फालू कीजिएगा हाँ यूटूब चैनल पर देख रहे हूं तो लाइक शेयर और कमेंट भी कीजिएगा साथ ही बैल आइकन प्रेस चनूर कर लिएजिए ताकि हमारी ख़वरों के नोटिस आपके मुबाइल में पहले पहुच है आल फाटक के पास कुनाल गैस एजनसी के गार्ड कोरोना संक्रमित पाए गए हैं तीन दिन पहले उन्होंने अपनी कोरोना की जाच कराई थी रिपोर्ट पॉजिटिव आते ही पूरी गैस एजनसी में खलवली मच गई और बड़ी संख्या में करमचारियों के कोरोना टेस्ट मौके पर ही कराए गए गैस एजनसी को फिलहाल बंद कर दिया गया है पूरे गैस एजनसी को सेनिटाइज कराए गया है करमचारियों के सेंपिल लेते हुए उन्हें हिदायत दी गई है कि वो घ पहर के अंदर ही कॉरिंटीन रहें, साथ ही आसपास के छेत्रों में भी कोवी सेनिटाइज कराय जा रहा है, नाक और मुग के जरिये सेंप्लिंग की गई है, रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल पाएगा कि बाकी करमचारी संक्रमित हैं या नहीं, यहां बताते चलें कि बर आए दिन सो या दो सो से ज़्यादा केसिस प्रकास में आ रहे हैं, लगातार मौते भी हो रही हैं, पड़ी संख्या में लोग कोरोना वाइरस की चपेट में आकर अपनी जान गवा चुके हैं, शायदी कोई ऐसा सेक्टर बचा हो या चेत्र बचा हो जहां कोरोना की केसिस ना निकले हों, अखवार के संस्थानों के लोग भी संक्रमित हुए हैं, जुटिसरी, पुलिस, स्वास्त, नियाय, विभाग समेत, बड़ी संख्या में सरकारी दफ्तरों के अंदर ही कोरोना वाइरस का संक्रमन दिनो दिन फैल रहा है, कई इलाके कंटेनमेंट जोन खोश इस गैस गैस एज़ेसी में क्रोना केस निकलने से खरवारी अची हुए है, आप दो कैमरे की नज़र में रहे कि लाए हूँए, इस प्रकार से लोगों को सेरिटाइजर छिरका जा रहा है, वो करोनों को सेरिटाइज के जा रहा है, क्या बोले हैं जिन्मेतार क्या नाम है रामतार रामतर जी क्या मामला है कुनाल गैजेंसी लाल फाटक पर सभी कर्मचारी बहार खड़े हैं तो इसा हमारा जो है जो है जाट करा थी तीन दिन पहले तो इस वेज़े से सबीट रुका हुआ अगा कहीं ऐसा भी लग रहा है कि कर्मचारियों में डर है कर्मचारियों में डर लग रहा है जो हो गया हो जो कि दार जी विए से उसमें को कारीश प्रेस अले हैं नाल है तबीख भी तो इसके वहारे जो कि दार रहें वह तो उनको भी डरा है कि हमें भी ना हो इसलिए वो लोग मतलब दूब रुके आप यह किस पद पर हैं आप एक जो अग्याद कर दो